मुटा कोलेज की आनलाइन क्लासें पे आपका इस्तक्बाल है जैसा के आज का हमारा मुदू है सेख इमापक्स नासिक की साहिराना आजमत आज हम नासिक की गजल गोई पर जब्चा करेंगे उनके कलाम की तारीफ करेंगे उनके जो गजले हैं उन्होंने अपनी गजले जो कही है वो किस लहजे में कही है उन सब का आज हम तफसिलात से जायजा लेंगे उनकी साहिरी का आज हम जायजा लेंगे कि उनकी साहिरी किस अजमत की हामिल है उनकी सायरी किस हद दर्जा अजमत रखती है तो चलिए आज का हमारा ये टॉपिक हम सुरू करते हैं देखिए इससे पहले के वीडियोज में हमने नासिक की गज़गोई और उनके हालाते जिन्दगे पर मुक्तसर तावुख भी किया है उनको हमने इंट्रिड्यूस भी किया है उनका मुक्तसर तारुख उनका मुक्तसर जायजा भी नहीं आए तो चलिए मौज़ को शुरू करते हैं दिखे उर्दु गजल के नाम अबर शायरों में बेशक नासिक का शुमार नहीं लेकिन उनके बगरेद उर्दु गजल का जिक्र किसी तरह मुकमल नहीं हो सकते हमारी जमान के बहुत से गजल गोशायर है नासिक जिनकी बुलंद शुम में नासिक किसी तरह खड़े नहीं हो पाते लेकिन गजल गोई के फन में उनकों ने जिस उस्तादी का मजाहिरा किया है वो आज तक हमारा कोई शायर नहीं कर सकते नासिक का रंगे शुखन उनके अपने जमाने में बेहत मकबूल था कि बड़े बड़े शायरों ने उसे ललचाई हुई नजरों से देखा और अपनाने की कोशिश देखा मौमिन और गालिब दोनों ने नासिक की पेर भी करनी चाहिए मगर नाकाम रहे मौमिन से ज़्यादा गालिब पर नासिक का असर दिखाई नेता है एक सेर्वे कलामे मीर की पसंदीदगी के सिल्सिले में वो बहुत फक्र से नासिक की हमनवाई करते हैं गालिब अपना ये अकीदा है बगवल नासिक आबे बे बहरा है जो मौतकीदे मीर नहीं नासिक की सायराना खुसूशियत पड़ते हैं शुरू करते हैं नासिक ने गजब और मस्नवी पर खास तवज़ दी हैं अर्दो अदब की तारीख लिखने वालों का बयान है के नासिक ने अर्दो शायरी में तीन डिवान और दो मस्नवियां यादगार छोड़ी हैं उनकी गजबों का मुताला करने से अंदाजा होता है कि उनके यहां लखनव की बुरएश जिन्दगी का रंग नजर आता है उनके कलाम में वार्दाति इस्त और रोमानी जजबात का भरपूर अक्स नजर आता है तो चलिए लखनव के इस अजीम शायर की गजबोई का जाइजा लेते हैं इनकी तारीफ इनके कलाम की तारीफ पेश करते हैं देखिए सबसे पहली जो इनके खाशियत है और शायरों की तरह इनके गवंगी आशिकाना मजामीर की हमेशस पाए जाए जाए आशिकाना मजामीर की पहली दूनी जैसे कि हम जानते हैं हर सायरों के पास जो कदीब दूर के सायर थे वो ज्यादातर अपना मज़ून इसको मुखबत को रखा करते थे उस दूर में ऐसो इसरत का दूर दूरा था लखनव की फिजा भी सायर थे तो इनके पास तो पूरी तरह से हमें इसकिया मज़ून देखने को मिलेंगे जानते ही इसकाना मजामीर कैशा है देखिए नाशिक के कलाम में आशिकाना जजबात और जमालिया की जमालिया की इजहार खास तोर पर दिखाई देता है वो आशिक वे मासुद के जजबात को पुर असर अंदाज में पेश करते हैं उनका ये इस्ट मिजाजी है जिसमें महभूम से जुदाई पर आशिक के नाला वफरियाद की एक दास्तान नजब आगी है कुछ सेर मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं जिनको हम पीछे पढ़कर भी आए हैं जिनकी तसरी इन शेरों की तसरी आप हमारे पिछले वीडियो में देख सकते हैं जिसका हमने टाइटल लिखा है नासिक की गज़त की तसरी उसमें हम इनकी तमाम जो गज़त हमारे निशान में शामिल है उसकी तसरी पढ़ चुपे हैं चलिए शेर पेश करता हूँ दम निकलता है मेरा हर आशी उगर आशू को बड़ गुल में तेरा लंग गुल-गुल में तेरी आवाज है एक और शेट कहते हैं तेरे आरिजवे कामत को देख कर बलाए शरो फूल खिला है गुलाव का एक शेर बो, पेशे नजर बो, बात जो मेरे मशीहा की है एक एजाज है, जान आजाए तन बेजामे वो है इन अशार को पढ़कर नासिक के कलाम की खूबियां सामने आती हैं, वो आसिकाला मज़मी को बहुत ही पुरुवसर अंदाज में बयान करते हैं नासिक ने महभूम के कदो कामत को सरों के पेर से तश्वी दी है, अगला इनके कलाम की जो भूबी है वो है तखील या मखिला की परवाज, दूसरी जो भूबी है वो है मखिला की परवाज, हम यहां इनकी तख्वीर की परवाज भी कह सकते हैं इसको एगी बात है यही इनका जो जहर है, वो कहा तक पहुचता है, यह कहा तक अपने ख्याल पेश करते हैं, इनकी ख्यालों के जो उड़ाद है, वो कैसे हैं नासिब ने अपने कलाम में इसको इसरत के जजबात के अलावा दुनियावी मौामलात और हकाइप पर भी इजहारे ख्याल किया है, जिस से उनकी जहानक और शायराना पुद्रत का पता चलता है, शेर मुदाए जाओ, कफन की जब सपेदी देखता हूँ गुद्ज मरकद में, गुद्ज मरकद यहां कवर को कहा है, तो आलम याद आता है, शब महताब इजराँ यानि जुदाई की रात के उस चमकते हुए चांद की याद आ जाती है, उस चांद की चमक, उसकी शपेदी याद आ जाती है, जब अपने कफन की सबेदी को देखता हूँ, अगला इनकी गजब की खुदी, वो है इनकी मौामला मौदी, इस भी जो खुदी है, वो है मौामला मौदी, तो इनकी गजब में मौामला मौदी भी पुरी तरह से खुले भी है, पाई जाती है, तो इनकी देखते हैं मौनलाबन्दी के शीड़ी देखिए इन्हों ने जिस जमाना में शायरी शुरू की उस दोर में लखनव की तहजीब में तकल्फ बतिसना के असराद चायब हुए थे हर तरफ एशो निशात का दोर दोरा था यहां तक के शायर भड़े अलफाज इस्तमाल करने में भी फखर महसूस करता था क्योंकि उसका मकसद अवाम के लिए तफरी तिबे का शावान फराहम करना था यही खसूशियत आगे चलकर सायरी में दूर तक नजर आती है नाशिक भी इस तरह के खयालात से अपने को या अपने आपको बचा नहीं पाए उन्होंने भी मौामला बंदी अपनी शायरी में सामिल करनी ही पड़ी कुछ शेद जो मौामला बंदी से तालूप रखते दिया मेरे जनाजे को जो कांधा उस परी रोने गुमाहे तखता ताबूत पर तखते शुले हुआ यानि ऐसे ऐसे अलफाज इस्तमाल किये हैं हर शायरों ने जाना तर लखनो के शायरों ने वहां के शुरा में ये मौमना बंदी बहुत जादा हद दर्जा तक आई जाती है एक और शेद मुश्किल बगेर शाकी महवस है दोरे में महताज आखताब हुआ माहताब का इसी गज़त का एक और शेद पीरी बगेर हमने ना देखा तुलूए शुभा गुजरा सबे फिरात में मोशं शवाब हुआ तो ये अगर हम नासिक की गजलों का गहराई से उताला करते हैं तो मुआमदा वंदी इनके यहां ही हमें देखने को मिलेगी जैसे की लखनव के और शायरों में पाई जाए ये एक रिवायत थी एक रिवाद साथा लखनव दविस्तान के शायरों में और वहां पर हमें ये बेहत जादा दर्चे में पाई जाती है चलिए आगे चाते हैं एक और चीज जो लखनव के तमाम शौरा के पास मिलती है लगभग वो है की गजल में रियायते लखजी तो ये भी इंका साहिवी में पाई जाने वाली एक एहम खूली है लियायते लखजी देखे लियायते लखजी क्या है देखे लियायते लखजी का एक जो ने इस शेयर लिखा है मीठी नजरों से वो क्या देखे मुझे हरी हरी की आँखों में बादम तलख देखे लखणों के जो शोरा है उनकी दूसरी खूबी रियायते लखजी ही है नासिक के यहां भी रियायते लखजी के शेयर मिलते है यानि पीछे जिन शायरों ने जिस तरह के अलफाद जो रियायती जो रियायत चली आ रही थी जैसे अलफाद वो इस्तेमाल करते थे उसी तरह का रंग उसी तरह की फिर उसी तरह का आहिंद नासिक ने भी उनहीं की पेर भी करते हुए इस्तेमाल किया रही है इसी का नाम रियायते लफजी है अगली जो पुरूबी है वो है मुबालवा अमेज तस्वी वह इस्तियारे तो यहां मुबालवा हम अच्छी पर ऐसे जानके है यहां के हर सायों के पास पायदाता है तो मुबालवा अमेज यहीं हर्फूर मुबालवा पायदाता है तस्वी वह इस्तियारे जेशी की इस बात से मुच्छी तरह से वाकित है के लगलो के लगबख शायरे के पास मुबालवा अमेज तस्वीहाद वह इस्तियारा की अमेज असपाई जाती है फरावानी पाई जाती है उनकी शायरी में ये बहुत ज़्यादा उनके कलाब में पाया लाता है जूट का वो शहारा लगते है अपनी शायरी में लेकिन वो जो मुबालवा इस्तिमाल करते हैं उनका वो मुबालवा शायरी में बहुत ज़्यादा हुसे भर देता है शायरी को हसीन बना देता है चलिए इनके मुबालगे पर चर्चा करते हैं इनकी जो मुबालगा उन्हें इस तस्वीहात हैं और इस्तियारात हैं उन पर चर्चा करते हैं देखिए जबान साची और जबान दानी के जान में लखनो के सोना ने मुबालगा अमेज तस्वी और इस्तियारे कलाम को खूब सूरत बनाने के लिए और माणी के नए में पहलो रोशन करने के लिए इस्तिमाल किये और नासिप ने भी उनके उनका बेहत इस्तिमाल किये लिखते हैं मेरा शीना है मश्रिके आफ़ताबे दाग विजरा का तुलूए शुभा मैसर चाग हैं मेरे दिरे बाग यहाँ इन्होंने अपने शीने को के जख्मों को आफ़ताबे यानि आफ़ताब से मुराद है सूरज सूरज की तरह चमकता हुआ बताया नासिक का कलाम खूबियों और खामियों का मजमुआ है यह कहना इन्साफ नहीं है के नासिक की कुलियात लफाजी तिष्ना मुबालगा आराई यहां तक के तुक बंदी फनी बाजी और शागदा बाजी यानि जादुवरी के सिवा कुछ नजर नहीं आता बलके असलियत वो है जिसकी तरफ डाक्टर सभी इन खसन ने इशारा किया है वो इनके कलाम के बारे में बोलते हैं बताते हैं उनके मताबिक इनके दीवान में बहुत से एशे अशार भी मौजूद हैं जिन्हें शुकर नील और गालिब भी खुले दिल से दाल दे सनाए और बदाए की इस मुसलाधार बारिस में जो हमें नासिक के दिवान में मिलती है जजबा और एहसासात की शिद्द का कुंदा भी अक्सर नजर आ जाता है और रियायत लगजी के गरचते हुए बागलों में गर्मी दिल का पेदा पुर्दा बिच्छी का लग्का भी दिखाई दे जाता है नासिक का सुमार उर्दू के अजीम शायरों में ना सही लेकि कुस्ताद फन में उन्हें एक नुमाया मकाम हासिल है और इस नाहे जबान के सिलसिले बे उनका कारणामा यकीन यादगार या याद रखने के कामिल है तो ये हमने जो आज बढ़ा वो है नाशिक के कलाम की खूबी उनकी जो गज़त बोई है उसका हमने जायजा लिया हमने जाना के नाशिक के कलाम में ये मुखति खूबिया खाई जाती है जिन में आशिकाना मजामीर मखिलात की परवाद मौामला बंदी रियायत लग्जी और नुबालगा आमेज तस्विहात और इस्प्यानात की आमेज़स ये सारी हुबिया नाशिक के कलाम में पाए जाती है और हम अच्छी तरह से जाते हैं कि ये खूबिया लखनव के लंसम हर सोरा के यहां मिलती है लेकिन लखनव के और सायरों से हटतर इनका जो कलाम है वो उनसे थोड़ा मफ्तलिफ नजर आता है उस्ताद फन में इन्हें सरे फहरिस्त में सामिल किया जाएगा क्योंकि लखनव की जो रिवायती शायरी थी उससे हटतर इनकों ने कदम रखा था उस रविश से बड़़् यह चले थे जैसा कि हमने जाना पहले के जो शायर थे वो किसी भी तरह के लखनव के खास तोसे रसूर्शन जो शायर थे वो किसी भी तरह की शायरी में लखजों का इस्तवाल किया गड़ते थे लेकिन नासिकों पहले शायवे जिन्हों ने लखनों की शायरी की इसनाहती मुकर्रन लखज दिये और वहां की जो शायरी थी जो रिवायत थी उस पर बहुत से उशूर लगाए और बताए कि ऐसे लखजों का इस्तमाद अपनी शायरी में ना करे खुद भी उस रिवायत से बचे और दूसरे शायरों को बचने के इसलाह दी अपने शागिर्दों को भी इस काम में लगाया ताकि लखनों की शायरी को स्वारा जा सके और एक शायरी का नया दमिस्तान पेदा करें जा सके इनकी इन काविशों ने इन कोशिशों ने अपना रंग दिखाया और इस मुश्किल काम को अंजाम दिया और दुनिया में उस दोर में उस जमाने में एक नया दबिस्तान उहरकल शायरी का शाम्रे आया अर्दु अदम में हमें इस दबिस्तान से उन्हों ने आसना कराया इस दबिस्तान को एक अलग पहचान दी तो हम कह सकते हैं के लखनव दबिस्तान के मानी कौन है नासिख है नासिख ने इस लाह जमान का काम किया और बहुत से उशुद भी वहां पर कायम किया तो देखिए आज हमने नासिख के कदाम के बारे में जाना आगे हैं। हमारे पास जो गजल निगार हैं उनमें एक गजल निगार मुचे ले वो है मुलाना उताथ हुसेन खाली जो हमारे बीए सेकिंड येर के पहले पर्चे में सुमार्शामिल किये गए हैं। उनकी गजल निगारी उनकी गजल की तारीफ उनकी हगाते जिन्दगी और उनकी गजल की खसूसियात पर उनकी गजलों की तस्रीखात के साथ में अभी ये पढ़ेगे शुक्रिया किया पुक्रिया बनकी जे खिया गए है तसे अटान से Ổर उनकी चामारे जिए हैं।